ये नीतीश कुमार का जो पलटी मारने का ये है ना, इनका पुराना आदत है, ये इन पर विश्वास नहीं किया जाता। ये अब दोबारा एक बार एक बार पलटी मारे, फिर दोबारा आरजेडी ने, हमारे पार्टी ने इनको मुख्यमंत्री बनाने का काम किया। सबसे ज़्यादा, सबसे बड़ी पार्टी होने के बाद भी इनको इनको विश्वास करके मुख्यमंत्री बनाया। लेकिन इनका पलटी मारने का जो आदत है, ये मतलब ये सुधरने वाला नहीं है, आई कहीं के नहीं रहेंगे।
यही नीतीश कुमार हैं, बोलते थे मन से कि कहाँ से लाए गए, कहाँ से लाएगा दस लाख नौकरी, कहाँ से पैसा देगा। तो हमारे नेता श्री तेजस्वी प्रसाद यादव जी ने दिखाया और वही नीतीश कुमार के साथ आकर के साढ़े चार लाख समथिंग रोजगार दिया और सरकार अभी नियुक्ति पत्र मिला आपको, अब सैलरी भी सबको दिलाया जा, मिल रहा है। तो ये नीतीश कुमार अब जीरो पे आउट होने वाले हैं, अब इनका कोई अस्तित्व Bihar में रहने वाला नहीं।
मैं तो कहता हूँ कि गिरगिट से एग्जाम्पल ले लें आप, नीतीश कुमार is like गिरगिट, क्योंकि
मतलब इधर उधर जाने की वजह से आप लोग नाराज हैं।
तो हाँ इधर उधर जान, अब मान लीजिए हम आपके साथ रह रहे हैं तो अगर इंसान बीच राहों में छोड़कर चला जाए तो उस वक्त क्या होगा? अब कहें कि ना हम नौकरी दिए, अगर आप नौकरी दिए हैं, अब आप जो है कि सेवा कर रहे हैं लोगों की, तो बीच राहों में आप छोड़कर क्यों जाएँगे भाई? इस
और देखिए कि Bihar में राजनीतिक उथल पुथल शुरू हो गई है, यानी नीतीश कुमार महागठबंधन में थे, अब वो एनडीए में चले गए। आपको पता ही होगा, हमारे साथ तमाम जो हैं राजद के जो कुछ नेता हैं वो मौजूद हैं, बात करेंगे उनसे कि किस तरह की चर्चाएँ हैं। अब जो आने वाले दिनों में लोकसभा चुनाव है और नीतीश कुमार पहले एनडीए गठबंधन बना रहे थे, सभी को जोड़ रहे थे, अब वो भाजपा के साथ खुद चले गए। तो क्या लग रहा है कि राजद के लोग किस तरह से देखते हैं और जैसे तेजस्वी यादव को छोड़कर जाना, क्या कहेंगे?
देखिए, ये नीतीश कुमार मान लीजिए कि इनको 2013 ही में बीजेपी धोखा दी, उसके बाद से उस समय से आरजेडी साथ में इनको साथ दे के सरकार बना, फिर पंद्रह में भी चुनाव हुआ, बहुमत आया, सरकार बना। लेकिन ये नीतीश कुमार का जो पलटी मारने का ये है ना, इनका पुराना आदत है, ये इन पर विश्वास नहीं किया जाता। ये अब दोबारा एक बार एक बार पलटी मारे, फिर दोबारा आरजेडी ने, हमारे पार्टी ने इनको मुख्यमंत्री बनाने का काम किया। सबसे ज़्यादा, सबसे बड़ी पार्टी होने के बाद भी इनको इनको विश्वास करके मुख्यमंत्री बनाया। लेकिन इनका पलटी मारने का जो आदत है, ये मतलब ये सुधरने वाला नहीं है, आई कहीं के नहीं रहेंगे। अब आने वाले चुनाव में एकदम जीरो, एकदम जीरो ही खत्म हो जाएंगे, इनका कोई अस्तित्व नहीं है, ये अपना अस्तित्व खो बैठे। हाँ, एकदम अस्तित्व खो बैठे, ये कुछ नहीं, नीतीश कुमार कुछ सब खत्म हो गए अब।
तो फिर एनडी गठबंधन तो खत्म हो गया लगभग।
अरे उस, उनके, उनके जाने से उन, मान लीजिए अभी नीतीश कुमार तो हाल फिलहाल में इंडिया गठबंधन में तो आए थे ना, उसके पहले तो यूपीए का सरकार चला, हमारे लालू जी रेल मंत्री थे, अब सरकार चला तो उनके जाने से कोई फर्क नहीं, इंडिया गठबंधन अटूट है, उसमें पूरा और और पार्टियां हैं।
आने वाले दिनों में लोकसभा चुनाव है, क्या लग रहा है कि बीजेपी पर भारी पड़ेगी, यानी जो एनडीए गठबंधन है उस पर राजद भारी पड़ेगी?
अरे एकदम भारी पड़ेगी। हमारी हमारे हमारी राजद जो है Bihar में सब Bihar में एकदम मजबूत है, कहीं कोई उसमें नहीं है। आप हाल फिलहाल का चुनाव में भी देख लीजिए, एमएलसी का चुनाव हो चाहे उसमें भी जो 2020 का चुनाव है देख लीजिए, उसमें बारह हज़ार का वोट का अंतर था। इसमें जो
युवा किस तरफ है? युवा तेजस्वी को पसंद कर रहे हैं कि नीतीश को?
अरे मान लीजिए युवा युवा को किसने नौकरी दिया? अभी सत्रह महीना में साढ़े चार लाख नौकरी हमारे माननीय उप मुख्यमंत्री जी दिए हैं, तेजस्वी यादव जी नौकरी दिए।
नीतीश कुमार भी तो दावा कर रहे हैं कि हम दिए।
अरे छोड़िए, उतना दिन से क्या कर रहे थे? अब सत्रह महीना में ये सब उस जब उनको देना होता तो कि आज से मुख्यमंत्री हैं वो। और तो तेजस्वी जी बोलिए दिए हैं कि थका हुए एक मुख्यमंत्री से हम काम कराए, नौकरी दिलवाए हैं और काम कराए हैं, विकास की गति को आगे दिए हैं। उनसे कुछ होने वाला नहीं है। उतना दिन से नहीं कि सत्रह महीना में एक युवा डिप्टी सीएम मुख्यमंत्री बन के, मतलब मुख्यमंत्री वो हैं, उप मुख्यमंत्री हो के उतना कर दिए, उनसे क्या होना? मुख्यमंत्री जी उस पर अपना उनको करना होता तो पहले ही कर दिए होते।
अच्छा, सत्रह साल बनाम सत्रह महीना की चर्चा हो रही है। एक तरफ दावा कर रहे हैं नीतीश कुमार के हमने नौकरी दी, रोजगार दी, डेवलपमेंट किया। तेजस्वी यादव कह रहे हैं कि सत्रह महीना में हमने इतने रोजगार दे दिए। क्या लग रहा है आप लोग को?
सबसे पहले लाइव सिटीज़ के बारे में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आपको बताना चाहते हैं कि यही नीतीश कुमार हैं, कहते थे जब तेजस्वी जी चुनावी सभा में बोलते थे कि हमारी सरकार बनती है, महागठबंधन की सरकार बनती है तो हम 10 लाख रोजगार देने का काम करेंगे, 10 लाख नौकरी देने का काम करेंगे। और यही नीतीश कुमार हैं, बोलते थे मन से कि कहाँ से लाए गए, कहाँ से लाएगा 10 लाख नौकरी, कहाँ से पैसा देगा। तो हमारे नेता श्री तेजस्वी प्रसाद यादव जी ने दिखाया और वही नीतीश कुमार के साथ आकर के साढ़े चार लाख समथिंग रोजगार दिया और सरकार अभी नियुक्ति पत्र मिला आपको, अब सैलरी भी सबको दिलाया जा, मिल रहा है। तो ये नीतीश कुमार अब जीरो पे आउट होने वाले हैं, अब इनका कोई अस्तित्व Bihar में रहने वाला नहीं है।
तो क्या लोकसभा में इसका फायदा मिलेगा राजद को?
नहीं बे, बेशक फ़ायदा मिलेगा। अभी देखिए कि युवा जो है, युवाओं में जो जोश है, जो लहर है और जो गुस्सा है नीतीश के खिलाफ, वो तो बे, बेशक दिख रहा है कि जिन्होंने अब Bihar में पहले क्या चलता था वो तो सबने देखा। अभी शिक्षा, स्वास्थ्य और नौकरी की जो बौछार हुई ये सबने देखा। अब युवा जिसके साथ है देश उसके साथ रहेगा और उनका तेजस्वी जी के साथ पूरा GOPALGANJ के युवा और पूरे Bihar और देश के युवा है।
तो यहाँ तो मोदी बनाम चुनाव चलता है, तो क्या तेजस्वी यादव भारी पड़ जाएंगे मोदी पर?
बेशक भारी पड़ेंगे। अभी
Bihar में कितनी सीटों का मान लिया जाए कि राजद को इतनी सीटें आ जाएंगी?
देखिए, हम लोग तो दावा कर रहे हैं चालीस में से चालीस सीट हम लोग जीतेंगे यहाँ से, अपने दम पे और अपने विकास के कार्यों के दम पे हम लोग यहाँ से चालीस में से चालीस सीट जीतने का कार्य करेंगे।
क्या कहेंगे युवाओं को? आप भी तो राजद के नेता हैं और जिस तरह से ये हुआ, पहले वो एनडीए में रहे, फिर आप लोगों के साथ गठबंधन किए, फिर चले गए एनडीए में, तो क्या कहेंगे राजद के लोग क्या सोच रहे हैं इसको लेकर?
जी जी। देखिए, राजद के लोग अभी गुस्से में तो हैं नीतीश के खिलाफ, लेकिन जो युवाओं में जोश का जो लहर है, आगामी लोकसभा में हम दिखाएंगे कि युवाओं में क्या पावर होता है और क्या दम होता है। और 2025 में तो हमारा सीएम श्री तेजस्वी प्रसाद यादव जी तो बन चुके हैं, तो बस अब चुनाव की इंतज़ार है।
तो युवा अपना सीएम मान लिए क्या तेजस्वी यादव को?
बेशक मान लिए, हम तो हमारे सीएम अभी भी हैं श्री तेजस्वी प्रसाद यादव जी, हम लोग मान लिए हैं और हमारा बस चुनाव का इंतजार है। 2025 में हमारा सीएम श्री तेजस्वी प्रसाद यादव जी ही होंगे।
क्या कहेंगे भाई, चुनाव में ये इस तरह से राजनीतिक उलटफेर हो रहा है, सामने विधानसभा चुनाव है, युवा क्या सोच रहे हैं?
युवा यही सोच रहा है कि <clears throat> नीतीश कुमार पलटी मार दिए, ठीक है, उससे कोई फर्क पड़ने वाला है नहीं, ठीक है, क्योंकि जितना काम किए हैं हमारे उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव जी, उन्हीं के बदौलत, उन कामों के बदौलत युवा उनको लाइक करती है, युवा चाहती है और युवा ही और जितने भी जनता है सब समझ चुके हैं कि सत्रह साल बनाम सत्रह महीना का जो था और जितना समथिंग पाँच लाख के करीब नौकरियां नियुक्ति पत्र मिला है, ये इतिहास के पन्नों में दर्ज करने लायक है, ठीक है। जो जनता जानता है और जनता का निर्णय होगा, वो जनता अपने मतदान से, अपने वोट से इसका जवाब देगा।
यानी लोकसभा में अपने मतदान से जनता जवाब दे देगी?
हाँ, जनता अपना जवाब देगी। और Bihar में चालीस से चालीस, चालीस में चालीस सीट आना निश्चित है कि हाँ, क्योंकि Bihar का लोग सब समझ गया है, जनता जान गया है कि कौन क्या कर रहा है, ठीक है, और किसके हम सपोर्ट करेंगे और किसको मुख्यमंत्री बनाएंगे तो हमें फ़ायदा होगा। क्योंकि युवा बेरोजगार घूमता था आज से पहले, सत्रह महीने के पहले युवा जितने भी थे सारे बेरोजगार थे, ठीक है। तो हमारे तेजस्वी यादव जो हमारे नेताजी हैं, वो नियुक्ति पत्र बांटने का काम किया और स्वास्थ्य स्वास्थ्य केंद्र में भी उन्होंने बहुत बढ़िया काम किया। इससे पहले आज तक कोई स्वास्थ्य मतलब हॉस्पिटल में कोई जांच करने के लिए रात में बारह बजे रात में जांच करने के लिए नहीं गया है। जो हमारे नेता रात रात को जाकर जांच किया करते थे और देखते थे कि क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है। इसी सब कामों के बदौलत जो Bihar के युवा है, जो मतदाता है, वो अपने वोट से जवाब देंगे। और
स्वास्थ्य विभाग बदला है?
जी जी बिल्कुल बदला है स्वास्थ्य विभाग। आप अभी का ज़माना देखें, अभी का हाल देखें और पास्ट की बातें देखें आप, पास्ट में क्या होता था, अभी क्या हो रहा है, ये तो तमाम तमाम चीज़ें, सब बातें हमारे सामने हैं। ये देखी हुई चीज़ें कि पहले का ज़माना क्या था, पहले जब हम हॉस्पिटल में जाया करते थे, पहले जब लोग हॉस्पिटल में जाया करते थे तो पहले क्या ज़माना था, लेकिन अभी जाके देखें पूरा हॉस्पिटल डेवलप हो गया, हो चुका है।
अच्छा, जो युवाओं की क्या पसंद है पहली, नीतीश कुमार हैं कि तेजस्वी यादव हैं?
पहले कितनी गंदगियाँ होती थी। नहीं, युवाओं की पसंद और नापसंद की बात ना ही करे तो बेहतर है, क्योंकि पसंद उसको किया जाता है जो इंसान काम करे।
जो जॉब पे फोकस करे, अगर कोई बेरोज़गार घूम रहा है तो उसकी बात करे, अगर कोई परेशान है तो उसकी बात करे, जो जो है कि नौकरी जॉब लेस है उसकी बात करे। तो अब
तो दोनों लोग कर रहे हैं ना, नीतीश कुमार भी जॉब की बात कर रहे हैं हम दिए हैं, तेजस्वी यादव कह रहे हैं हम दिए हैं, कैसे माना जाएगा कौन दिया है?
नहीं, अब नहीं, अब कौन दिया है कौन नहीं दिया है, आप इससे फैसला लगा लें कि अब एक इंसान ज़िंदगी भर साथ चलता है, अब मेन वक्त पे आके उसको धोखा दे के चला जावे तो इसको हम क्या समझेंगे? अब मैं तो कहता हूँ कि गिरगिट से एग्जाम्पल ले लें आप, नीतीश कुमार एज लाइक गिरगिट, क्योंकि जी तो हाँ, इधर उधर जान, अब मान लीजिए हम आपके साथ रह रहे हैं तो अगर इंसान बीच राहों में छोड़कर चला जाए तो उस वक्त क्या होगा?
मतलब इधर उधर जाने की वजह से आप लोग नाराज हैं।
अब कहें कि ना हम नौकरी दिए, अगर आप नौकरी दिए हैं, अब आप जो है कि सेवा कर रहे हैं लोगों की, तो बीच राहों में आप छोड़कर क्यों जाएंगे भाई? इस ये भी तो बात हो सकता है कि आप नौकरी दे रहे हैं तो उसी पे जमे रहिए, सब युवा आपको लाइक करेंगे, सब वोट देंगे आपको, बट आप बीच राहों में छोड़कर चले जा रहे हैं तो ऐसा नहीं होता है। तो आप कहें।
क्या कहेंगे कि लोकसभा चुनाव में क्या स्थिति रहेगा राजद का?
लोकसभा चुनाव में स्थिति अब तो हम एक ज़िले में हैं, लेकिन आप जैसे मीडिया कर्मी लोग हर क्षेत्र में ज़मीनी स्तर पे जा कर के युवाओं के बीच, बड़े बुजुर्ग के बीच की जो सिचुएशन है आप लोग हमसे अच्छे जानते हैं। जो इस बार की लहर है, तेजस्वी यादव ने जो काम किया है वो पूरा बिहार ही नहीं पूरे हिंदुस्तान में जो भी नेतागण और सम्मानित लोग हैं जो राजनीति में रुचि रखते हैं वो जानते हैं कि इतने कम में और इतने कम समय में और एक छोटा सा जो इसके पास बहुत कम तजुर्बा है राजनीति का, जो कर दिखाया है वो अच्छे अच्छे नेताओं ने नहीं किया। और इसको लेकर के युवाओं में जो दम खम दिख रहा है, आप फिलहाल दो दिन पहले का देख लीजिए न्यूज़, जो ईडी ने अपने दफ्तर में बुलाया था और उस कड़कती ठंडी में एमपी एमएलए जो भी हैं कार्यकर्ता उस ठंड में बाहर इंतज़ार कर रहे थे। वो एक उसमें आम लोग भी थे, वो कोई फंड किया हुआ लोगों को नहीं बुला करके ठंड में कपटी खड़े थे। अब जब वो बाहर निकले तो उनका कॉन्फिडेंस बयान कर रहा था कि ये बंदा क्या करके निकला है।
अच्छा, तो आरोप तो ये भी लगता है कि उनके पिताजी, उनकी माताजी पंद्रह साल रहे हैं, कुछ नहीं हुआ।
जी।
नीतीश कुमार आए पाँच में, उसके बाद से सारा विकास हुआ।
देखिए, आरोप प्रत्यारोप ये सब तो राजनीति बातें हैं और ये सब चलती रहती हैं। और वो जो आरोप लगा है उसमें वो जा रहे हैं, भाग तो नहीं रहे हैं। बिहार का इकलौता ऐसा परिवार है जिसके बहन, भाई, बेटे, वाइफ सब पे केस कर रहे हैं लोग, ईडी, सीडी सबसे उनको, उनके ऊपर दबाव डाला जा रहा है, लेकिन वो अब कहीं छोड़ के जाने वाले नहीं हैं। आपको जहां बुलाना है बुलाओ, समय पे पहुंच रहे हैं, पाँच घंटा दस घंटा जितना आपको पूछताछ करना है करो, उसको कोई परेशानी नहीं है। उनको सिर्फ काम से मतलब है। कल वो सत्ता में थे, कुर्सी पे थे, काम कर रहे थे, अब भी वो कुर्सी पे नहीं है, सत्ता से बाहर है, फिर भी आप देख रहे होंगे कि वो हर जगह जहां मदद की ज़रूरत पड़ रही है, युवा, बड़े बुजुर्ग सब सबकी मदद कर रहे हैं।
अच्छा, बिहार के युवा कैसे जाएगा, पार्टी पर जाएगा या विकास पर?
विकास पे ये बिल्कुल निश्चित है। यही नीतीश कुमार है जिन्होंने क्लियर और कड़े लफ्ज में बोला था कि अरे ये कहाँ से नौकरी देंगे, पैसा है ही नहीं, कहाँ से इनको सैलरी देंगे। एक डूबी हुई, जैसे कि जब लालू जी ने रेल मंत्री बने थे तो उस समय रेल का बहुत ही खस्ता हालत था। जब वो सरकार में आए तो उसको एक तेज़ रफ्तार दिए और उसको प्रॉफिट में ले जा करके उन्होंने छोड़ा। वही उनका लड़का जो तेजस्वी प्रसाद यादव हैं, ये यूथ आइकन जो Bihar का है, उन्होंने वही काम किया। एक सुस्त सरकार जो चल रही थी रेंग रेंग कर, उस बंदे से उन्होंने काम कराया, एक छोटा सा युवा बच्चा।
चलिए, बहुत शुक्रिया। तो ये तमाम जो लोग थे, देखिए GOPALGANJ के हैं और कहीं ना कहीं युवा हैं, युवा नेता भी हैं, राजद के भी नेता हैं इसमें। और इनका साफ तौर पे कहना है कि विधा-, जब लोकसभा चुनाव होगा तो Bihar में 40 की 40 सीट राजद जीतेगी। यानी तेजस्वी यादव ने जो 17 महीना में किया है उसकी चर्चाएं जो है अब युवाओं में काफ़ी तेज़ हो गई है और युवा ये कह रहा है कि तेजस्वी यादव को Bihar का मुख्यमंत्री भी होना चाहिए और विधानसभा चुनाव में इसका जवाब जनता एक एक वोट से दे देगी। लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।